नमस्कार आप देख रहें आमपी न्यूज मैं हूँ आपके साथ रानक मध्यप्रदेश कॉंग्रिस का आपकी बार सत्ता तक पहुँचने के लिए निमार पर विशेश फोकस है जिसके चलते हैं पूर्वुप मुख्यमंत्री स्वर्गिय सुभाष यादव की जैनती के मौके पर कॉंग्रेस के दिगज नेताओं का जमावड़ा लगा इस मौके पर कॉंग्रेसियों ने एकता का बिगूल फूगा तो अधिक जौनकारी के साथ हमारे सयूगी सुनील हमार साथ जुच चुके सुनील क्या कुछ जौनकारी सामने निकल करा लिया बात करें निमार की तो निमार के सुवाश यादाओं एक बड़े नेता माने जाते हैं किसान नेता माने जाते हैं और उनकी जैनती पर एक साथ कॉंग्रेस के दिगज नेताओं का जुटना काफी कुछ महत्पुन है और इसको हम देख सकते हैं कि आगामी विधानसभा चुनाओं में काफी कुछ महत्पुन माना जा रहा है क्योंकि पिछले विधानसभा चुनाओं में निमाड में कॉंग्रेस ने काफी कुछ ब में वापसी का सपना देख रही है जी बिलकुल अगर बात करें निमाड की तो निमाड में 26 विधान सभा शिटे आती है इसमें करीकर साथ जिले आते हैं धार बढ़वानी जाबुआ इस तरह से आदिवासी इलाके हैं और खंडवा जो इलाका है इसमें विजबी मजबूत है लेकिन जो अन्य जो सारे जिले हैं उसमें कॉंग्रेस की अच्छे इस्थिती है तो इसी तरह से कॉंग्रेस आगामी विधान सभा चुनाओ को लेकर तयारी कर रही है कि निमाड के रास्ते अपकी बार वो जीत दर्ज करें और सत्ता तक पहुचें और इसी का नतीजा आज के साथ निमाड के साथ बी 5 सब्सकार रही है कि मालवा और निमाड में विधान सभा चुनाओ को लेकर एक बड़े जीत की तरफ आगे बढ़ने को शिए कर रही है जो उनकी योजना है इस तरह उसको लेकर वीजेपी आगए लगातार वो जितने आदिवासी सकुरी करने को जो कारे करता हैं और बहुता है न वह भी टयारी ुट है नहीं जो एक लेल्ट में से भी अपने कहीं नेताओं को खड़ा करने कोशिश की है तो हम देखेंगे जो आगा मी जो विधान सबा चुना हुए उसमें निमार काफी कुछ महत्पूर्ण हो जागा निमार की 26 सिटें वह एक बड़ा फेर बदल कर सकती है जी दनेवाद सुनी तमाम जानकानियों के लिए आप बने रहें MP News के साथ